Good morning dear parents, dear parents, वैसा मैं आपको हर वीडियो भी बताती है, कि लिखने से पहले आप बच्चों को कविताएं, और राइन्स, A to Z, अल्फाबेट, का से हा, स्वार, और वेंजन, 0 to 60, नंबर्स, बूर्दरोली को ओरली सिखा दे, देखिया, आज हमां सिखेंगे के, K4, काइट, K4, केटल, यहां मैंने डॉट-डॉट करके दिखा दिया था, एक मैं आपको सामझी करके दिखा दिखा दिया, यह एक स्ट्रेट लाइन होगी, और दो अपोजिट डिरेक्शन में स्लैंटिंग, यानि तिर्ची लाइन होगी, और हिंदी में आज हम करेंगे, ओ अखली का, यह देखिए, ओ ओखली का है, यहां मैंने डॉट में बनाके दिखाया है, एक मैं आपको आपके सामने करके दिखा रही हूँ, किस तरह से, ओ लिखना है, यह देखिए, और अब हम नमबर्स लिखेंगे, आज हमको 13 लिखना है, लेकि मैंने लिख दिया है, और यह देखिए, यहां मैं लिखके दिखाया हूँ, आपको टेर पैर्ट्स, बॉक्स के बीचो बीच लिखेंगे आप, और आपको हाथ पकड़के उनको लिखाना है, है ना, और यह देखिए, कि इस तरह से मैंने कॉपी में लिखा है आप भी विल्कुल वैसे लिखे देंगे डियर पैरेंट्स आप चाहें तो इसको स्लेट में भी लिखे दिखा सकते हैं यह देखिए मैंने शोटा सा एक के फॉर काइट बना दिया है आप किसी भी तरह से जो आपके घर में अवेलेबल हो आप उनसे ही बच्चियों को पढ़ा सकते हैं देखिए यह मैंने ओखली का बना दिया है और पूरे पेज में ओबना हुआ है यह नमबर है नमबर थर्टीन तो थर्टीन स्टिक बना दे कुछ भी बना दे आप थर्टीन केंडल बना दे देखिए तो यह था आज का वीडियो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए